नमस्वार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है मगर राशी बालों दोसों आप शबी को बता दें कि दोसों 24 अप्रेल, 25 अप्रेल, 26 अप्रेल, 27 अप्रेल, 28 अप्रेल, 29 अप्रेल और 30 अप्रेल का जो आपका ये अप्रेल मां का आकरी शमय है दोसों बहुत ये आनंदाइक शमय बहुत ज़्यादा लाग परत समय रहने वाले हैं जिया दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि यह शमय आवधी में आप शबी की जुनकाल में पांच यह से बड़े चमतकार देखने को मिलेंगे जिन से दोस्तों आप शबी का जिवन बदल सकता है बसरते दो दोस्तों आपको ए इन बातों को समझना होगा जिया दोस्तों इस विडियो में हम बताने बासे हैं जो जानकार वाले हैं zender करें में और शुरूश लेकर अंतर तक जरूर दिखए कर देंगे ऑप शसबी जानकर देंगे कि जिनकाल में आने वाले पूरे जीवन के लिए बह दोस्तों इन दिनों में आपका पारिल जोन अर्थी सिती और धन को लगत सितियां के पर तेक जनकार इस वीडियो में शुमाई थे शाथे किनी चित्रों को लिकर आपको यश में शावदाने होंगे कौन कोण शेक कारी बाकर चले होंगे शबी जयंकरियां करों की पूरी विस्टेशन और पंचांग की गरना करनी के बाद मिशेश दोर पर आप शबी के लिए बनाय गया है तो दोस्तों वीडियो को अंतर तक देखिएगा उशे पहले दोस्तों शर्परतम जोबी भगवान शर्णिदेप के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक लाइक अभी कर दें और कमेंट बॉक्स में सच्चे शर्दभावशे जय शर्णिदेप का नारा लगा दें भगवान कि अशी मश्रबाद आप शर्भी को प्राप्त होगा जिया दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं शुरुआत करते हैं कि बहुत अच्छे विचार से जो कि दोस्तों यह शमय आपको अपने ध्यान में रखने हैं कि दोस्तों यह समय के लिए यह विचार बहुत ही ज्या जो कल करना है वो आज ही करो और जो आज करना है वो अभी करो क्यों दोस्तों फल भर में परली हो जाता है फिर आप अपने काम कब करेंगे जिया दोस्तों तो दोस्तों इन शम्याओधी में आपको इन बातों का ध्यान रखना है इन बातों के ध्यान इशले रखना है कि दोस्तों इस वीडियो में हम जो भी बात आपको बताने वाले हैं तो दोस्तों इन्हें आप कल पर बिल्कुल ही ना टालें जैसे ही जो भी आपको बातें बताएंगे तो दोस्तों उन पर आपको गौश से ध्यान देना है और उन बात ना है तो इस सब्सक्राइब को हेग्राने का बात कर Tutet han may और बखर आंछायां गरी और सुछ वेक्तियों के इस नाइे हैं कि डिए शयोग आपके लिए भागोदाई कारक रहेगा तथा आपके उजनावद तरीके से कायरी करने की परिणाली से कई कायरी सुचारू रूप से यश्मी संपन होते जाएंगे शाधी दोस्तों यश्मी आपकी शाधने को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मी कभी-कभी अत्यद परिष्ट करें दोस्तों यह आपके लिए बहतर होंगे आपका पेशा यश्मी फंश रखते तो इनसे आप यश्मी शाधन है इसको प्रांद दोस्तों यह श्मी आपके लिए जिसमोंगे दोस्तों आपको बता दें कि आपको दिन भर्द की ताजगी वह फिर उत्सा भरा समय महसुद होगा काम करने का जाजबा जाली रहने के वज़से बड़ी जिम्यदारियों को ठीक से आप यह श्मी निमा भी पाएंगे मित्र परिवार्शे भी किसे भी बड़ी शमस्या काहल निकालने में आप काम्याब रहेंगे और उनमें आपका महत्पुन स्योंग रहे कि यह में काम के बैच्चा आपने व्यक्तित्र तथा रुची समंदी गतियों पर समय वतिताप करेंगे एशा करना आपके अंदर दोबारा नई उर्जा का संजार करेगा तथा रुजमर्णा की ठकान से भी आपको रात देने वाले हैं आपको अपने वयवारिक दिशिकों वपिर उच्च सोच दोवरा कोई उपलब्धी भी एश में हासिल होंगी इसकी प्राहत दोस्तों किसी भी पार्विर्ण श्रदस्यों की विवाय के जीवन में बिगटन शमंदी शमस्या उत्पन होने की शमानों बन रही है इसी धोड़ा सा तनाव भरा माहौल भी रहने व तो दूस्वें इन बातों पर आपको यश्मी गौर करना चाहिए इसको प्राद्यों यह वे आपके लिए जफ्मी होंगे आपको बता दे थे किınınते हुए हर लक्ष को फ्राप्त करने की आपकी जिद आपको तनाव और इस्तिरता दे रही है दोस्तों यह शमय आपको एक शमय पर एक ही काम को करना चाहिए और पूरा ध्यान कोशी पर केंदिश करना चाहिए योजना पर ठीके रहने के लिए आपको अपने अंदर शमय बढ़ाने की भी आपशकता होगी कुछ बातों में तुरंत प्रगती नजर ना आना आपके लिए तकलिप दाइक होँशकता है लेकिन दोस्तों ध्यान रखें कि यह कारे आपके लिए भाश में बहुत इलाब कारत सावड़ाँगी इसको पराने दोस्तों यह शमय आपके लिए जो समय होगे, आपके दिन चे रह के लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बदा दे कि माज़ीक सुकून के लिए किसी धार्मिंग अस्तुल पर आपको शमय वश्ववईतित करें शाति संतान की किरिश शमदी किरिश समस्या का हल भी मिलने शे आपका तरावदर होगा अगर कोई भवन निर्मान शमदी कारी रुका हुआ है तो दोस्तों उसके संद्रम में कोई कारी हो शकता है उनकी वर्जना बनाने का उचित समय है इनमें आप कारी करें ये आपके लिए बहुती बैतर समय होगा इस गुप्रान दोस्तों ये शुमें कुछ नईदी की संबन्नों को लेकर मन में आपका भर मत्वा हातासा जिसी समस्याई भी उत्पन हो सकती है इस्तिती भी ये बन सकती है अपने विचारों में धहर वा फिर अस्तिर्ता बना कर रखें इसमें दोस् इसमें बहुत यह रहेंगे दोनों व्यक्तियों दोबरा प्रत्न किया जा सकता है कि अपने पार्वीर जयोन को या पिर अपने शमन को और भी बहतार रखें परवार के किसी व्यक्ति की शहत में अचानक से शकात्मक बदलाव नजराएगा बिस इस्ता बच्छों के पर ही विश्वास करना चाहिए आपको बता दें कि यह में आपकी बहुत सी प्रिशानियां का हल आपको प्राप्त होंगी और वह आप शोएंगी खोज लेंगे दोस्तों यह में निकर्शमद्यों के शाथ उनके घर में आगमाश से किसी विश्यस मुद्द्य पर गमिरता स से विचार विमर्श भी होगा और कोई उचित समाधान भी यह में आपको मिलने वाले हैं इसका साथी दोस्तों यह में काम कत्यदिक बोज अपने उपर लेने से आपका तनाव बढ़ सकता है जिसका नकारतों परवाओ आपकी कारे छमता पर दिखेगा दोस्तों के शाथ भ बता दें कि बिजनस में पबलिक से समधित रिलेशन को और अधिक मजूद बनाएं आपको बता दें कि मीडिया तदा एड़ुटाइजमेंट शमंदी जो भी काम है उन पर ज्यादा ध्यान दें या समय कामकाज में कुछ चुनुतियां भी आपकी शामने आएंगे हलांके दोस्तों जिवन शाते की अस्वास्ता की वज़शे घर पर थोड़ा सा जो है अत्रिक्त आपको शमय भी देना होगा उनका ख्याल भी रखना होगा इसको प्राहती दोस्तों यह शमय होगे आपके लव लाइप के लिए आपको बता दें कि आप और आपके पार्टनर मिलकर पिगनी या फिर अपने एक साथ वक्त बिताना का भी जना बना शकते हैं इसको प्राहती दोस्तों यह शमय होगे आपके लव लाइप के लिए आपके पारेवरी जीवन के लिए आपको बता दें कि दोस्तों घर में अनुशाशन पूर्ण वातारण भी रहेगा पती पतनी दोस्ती प्रेम शमदों में तो बदलेंगी शादी दोस्तों जो भी पहले से प्रेम शमदों में है यश में उनके शमद बिवा में परिनित भी हो शकते हैं इसको प्राहत दोस्तों यह शमय है अगर आपकी स्वास को लेकर बात करें अर्थात आपकी हेल्थ की तो दोस्तों जरूर इन पर ध्यान दें अधिक तरह और कम नींद के वज़श्ची आपको इसमें तकलिफ हो सकती है तो यह समय इन बातों को आपको ख्याल रखना चाहिए इसको प्राहन दोस्तों यह समय आपके स्वास के लिए आपको बता दें कि अतिदिक काम के वज़श्ची पेरों त फेजियो थेरेपी इसका इलाज भी हो सकता है तो दोस्तों अगर आपके नईदित या कोई परबंध है तो इनका आप उपियोग कर सकते हैं इसको प्राहन दोस्तों यह स्वास के लिए यह समय होंगे आपको बता दें कि दोस्तों बलड प्रिश्चर तदा डाइबिटीज प्रिशानी जो इनको है इसमें उनकी प्रिशानी बढ़ सकती है तनाव ना ले तदा अपनी नेमित जान जरूर करवाए दोस्तों यह आपके स्वास के लिए इसमें बहतर होंगे तो इनका ध्यान दें